तो नमस्कार दोस्तों मैं दीप आप सभी का फिर से हमारे चोट यूटूब चैनल पर स्वागद आपके लिए कोई ना कोई टैक्स से लेटेड हमेशा वीडियो जे लेकर आता रहें तो दोस्ती यहाँ पर आज से हम कंप्यूटर की बेसिक इंफ्रमेशन से सुरू करने वाल और साथ में दोस्ति यहाँ पर अगर आपको कोई भी विंड़ो 7 विंड़ो 10 विंड़ो 8 इंस्टाल करनी है उससे लेटेड भी मैंने काफी वीडियो बना रख्या उनका लिंक्त मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूँग यह फिर आप मेरी प्ले लिस्ट के अं यहाँ पर वीडियो को सेर्क कर देना है जिसक्राइब आपको स्टैब बेस्टैब मैं बताऊंगा कि इस तरह के से कंप्यूटर के अंदर आप सोफ्टेर भी इंस्टाल कर पाएंगे और उनकी सैटिक्स कर पाएंगे सबसे पहले दोस्ति यहाँ पर आज हम बेसिक बात कर यहाँ पर आप देख सकते कि यह इसे हम सीप्यू बोलते हैं जो भी आपका डेटा रैम जो भी है इसके अंदर होता है मदर बोर्ड जिससे सारा कंप्यूटर वर्क करता और दोस्ति यहाँ पर जब आप कोई भी कमांड देते हैं या फिर इन्पूट देते हैं यहाँ पर आप माउस का यूज करते हैं या फिर की बोर्ड का यूज करते हैं यहां पर जब भी यहां पर कोई भी कमांड देंग तो वह आपको आउटपूट देगी मोनीटर रहे यहाँ पर पहले हम इसे मोनीटर बोलते दे लेकिन यहां पर अजग के ताय में काफी ज़्यादा और साथी में docentYelsา, और में बात करो ही, यहां पे जो input होता है, यहां पे keyboard हमारा input में आ गया, mouse आ गया हमारा input के अंदर, यहां पे अगर मैं बात करों, output के बारे में बात करोंख तो, यहां पे आपकी monitor, output के अंदर आ गया, और जोड़ोन पे speaker उते हैं, वो भी आपके output के अंदर आ जाते हैं और साथ में दोस्ति यहाँ पर आप सभी को पते यहाँ पर सिर्फ आप normally इसके अंदर क्या करते हैं कि movies देखने के लिए use करते होंगे जैसे कि यहाँ पर कोई भी movie आप play कर लिते हैं या फिर आप इसके अंदर कोई भी सुनने के लिए इसे use करते हैं लेकिन दोस्ति यहाँ पर मैं आपको step-by-step बताने वालों कि किस तरीके से आप इसके अंदर काफी सारी चीज सीख सकते हैं MS Office सीख सकते हैं, Excel सीख सकते हैं या फिर आप इसके अंदर PowerPoint PPT सब को सीख सकते हैं दोस्ति यहाँ पर step-by-step मैं आपको daily videos एक computer related videos लेकर आऊंगा जिसके अंदर दोस्ति यहाँ पर किस तरीके से आप इसके अंदर जितनी भी control panel के अंदर settings हैं किस तरीके से आप अपना username चेंज कर सकते हैं किस तरीके से आप इसके अंदर Wi-Fi की setting कर सकते हैं फिर आप ethernet के दोबारा internet चला सकते हैं mobile का internet चला सकते हैं उसके बारे में completely इसके अंदर हम बात करें बात को मैं मेरे पास जो computer i510 generations और 256 GB SSD और 1 TB SSD और दोस्ति यहाँ पर आप display दे सकते हैं यह 2K display है जो कि Dell company की है जिसे हम monitor बोलते है यहाँ पर इसके बारे में completely मैं आपको सब कुछ इसके अंदर शिकाने वाला और आपको बताना वाला तो दोस्ति यहाँ पर अगर आपको अभी चोटी सी information काफी अच्छे लगी ते वीडियो को like कर देना तो दोस्ति यहाँ पर अगर आपकी चोटी सी अपडेट वे information काफी अच्छे लगी ते वीडियो को like कर देना चैनल को सब्सक्राइब करना बहले को प्रस करना मैं आपके लिए ऐसी अपडेट वे information से लेकर आता रहों को मिलते हैं नेक्स नई वीडियो में ओके बाइट झाल